वाकई ये एप्लीकेशन बहुत ही ज़्यादा कमाल की है, क्योंकि इंस्टेंटली लोगों को एक लाख रुपए तक का जो है अप्रूवल मिल रहा है और एप्लीकेशन आपसे किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ नहीं मांगती है। बस आपको केवाईसी करनी होती है और आप अपनी इनकम को ऑनलाइन इंटरनेट बैंकिंग के ज़रिए वैलिडेट करके इंस्टेंटली कुछ मिनटों के अंदर में अप्रूवल ले सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए, ये वीडियो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी अगर आपको Instant loan की रिक्वायरमेंट होगी। इसी तरीके की फाइनेंशियल अपडेट हमेशा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन के लिए इस बेल आइकन को भी हिट करिए ताकि जब कभी भी इस चैनल के ऊपर आपके लिए कोई नई वीडियो पब्लिश हो आपको उसकी नोटिफिकेशन इंस्टेंटली मिल जाए और आप उसे वन टैप में देख पाएँ। उम्मीद करता हूँ आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ आपको यहाँ पे अपलोड नहीं करना है, तो पूरी डिटेल इस वीडियो में लाइव स्टेप के साथ जो है बताने वाला हूँ। पहले सबसे पहले देखते हैं कि इसे आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो स्क्रीन के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, हाल ही में मैंने आपको बताया था कि इस एप्लीकेशन से कैसे आप loan ले सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। एप्लीकेशन आपको इंस्टेंटली अप्रूव लिमिट प्रोवाइड करता है और यहाँ पे जैसे ही आपको अप्रूवल मिलता है लिमिट का, आप सिंपली जो है इस लोन से परचेजिंग शुरू कर सकते हैं। Simply start shopping with EMI पे क्लिक करेंगे आप। यहाँ पे आपको ब्राउजर पे एक और ऑप्शन दिख जाएगा, सिंपली क्लिक करेंगे जिस भी ब्राउजर से आप ओपन करना चाहते हैं और उसके बाद आपको डिटेल दिखाई देगा उस वेबसाइट का। अब ये वेबसाइट यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप लगभग अपने सभी नीडी प्रोडक्ट को परचेज कर सकते हैं, जैसे कि स्मार्टफोन, लैपटॉप, गैजेट्स या फिर फैशन या फिर होम एंड डेकोर में कोई भी चीज़ जैसे फर्नीचर वगैरह, सभी चीज़ें आप ईएमआई के ऊपर परचेज कर सकते हैं। अब ये पेज जब आपके सामने में आए, आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ये पेज दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे आपको लॉगिन करना है, तो अपना फ़ोन नंबर जो है डालना है, ओटीपी के जरिए उसे वेरीफाई कर लेना है। जैसे ही वेरीफाई करेंगे अब आपको जो डिटेल दिखाई देगा, यहाँ पे आप इन सभी ब्रांड्स के प्रोडक्ट को बाई कर सकते हैं। आपको प्रोवाइडर्स दिख जाएंगे, जैसे कि टाटा क्लिक, विजय सेल्स, ये सभी प्रोवाइडर्स हैं जो भी इस ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू आपको प्रोडक्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। सिंपली किसी पे भी आप टैप करेंगे तो यहाँ पे अब आपको ऑप्शन दिखाई दे जाएगा कैसे बाई करना है। कैसे बाई करना है आगे मैं बताने वाला हूँ। तो जैसे कि देख पा रहे हैं ये वेबसाइट अब रीडायरेक्ट होकर ओपन हो गया। यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट चूज कर लीजिए, जैसे कि स्मार्टफोन हमने चूज किया और यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं आपको कार्डलेस ईएमआई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पे और भी ऑप्शन है, लेकिन इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करने के लिए आपको कार्डलेस ईएमआई पे क्लिक करना है। कार्डलेस ईएमआई पे क्लिक करेंगे आप और उसके बाद फिर अगेन आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। सिंपली अब कुछ आसान से स्टेप के ऊपर आप बाई कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन ऑलरेडी दिया हुआ है कि सिंपली आप किसी भी प्रोडक्ट को बाई करिए, ईएमआई पे क्लिक करिए, कार्डलेस ईएमआई को चूज करिए, उसके बाद इस एप्लीकेशन को जो है चूज करिए और फिर रजिस्टर्ड मोबाइल से साइन अप करिए, ईएमआई प्लान चूज करिए, ओटीपी के जरिए कंफर्म करिए। अब जो भी डिलीवरी टाइम है उस डिलीवरी में आपका वो प्रोडक्ट आपके घर पे डिलीवर्ड हो जाएगा।
तो ये था, इस तरीके से आप इस ऑर्गेनाइजेशन से जो है बाई कर सकते हैं कोई भी प्रोडक्ट। पहला स्टेप आपको दिखाई देगा मोबाइल वेरीफाई करने के लिए। स्टार्ट पे क्लिक करिए, अपना फ़ोन नंबर डालिए, ओटीपी के जरिए उसे वेरीफाई कर लीजिए। एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जैसे कि आपका पुराना कोई ईएमआई चल रहा है या फिर कोई क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई आपने loan लिया हुआ है, ये सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करिए, पिन कोड डालिए। अब अगर आपने ये सारी चीज़ें कर ली, अब आपको केवाईसी करना है। केवाईसी पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे आप, अपना पैन नंबर डालेंगे यहाँ पे। पैन नंबर डालने के बाद सिंपली फिर कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आपको पेपरलेस आधार पे क्लिक करना है। पर आपको सिंपली अपना आधार नंबर डालना है, सिक्योरिटी कोड डालना है, सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक जैसे ही करेंगे, अब आपको आधार लिंक मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आपको री इंटर करना है यहाँ पे और एक फोर डिजिट का पिन जनरेट करना है। वेरीफाई पे सिंपली आप टैप करेंगे और फिर नेक्स्ट फॉरवर्ड जाएंगे। यहाँ पे एक आपको सेल्फी देनी है। सेल्फी देने के बाद जैसा कि देख पा रहे हैं, अब आपको पूरा डिटेल स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे जाएगा कि आपका एक्चुअल आधार डिटेल क्या है। इसे कंफर्म करिए, अपना पे सिंपली क्लिक करिए, ईमेल आईडी अपना इंटर करिए और फिर जैसा कि देख पा रहे हैं आपको यहाँ पे क्रेडिट लिमिट ऑलरेडी मिल चुका है जो कि है 32,500, जो कि मेरे केस में है। फाइनल करिए स्टेप, यानी ऑटो डेबिट मैंडेट कंप्लीट करिए। स्टार्ट पे सिंपली क्लिक करना है आपको और फिर आपको अपना बैंक सेलेक्ट करना है, अकाउंट नंबर डालना है, कंफर्म करना है और अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है, आईएफएससी कोड डालना है। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप, आपका नाम जो है अकाउंट होल्डर का नाम दिख जाएगा। कंफर्म करना है आपको। कंफर्म करने के बाद अब आपको एनपीसीआई के जरिए ऑटो मैंडेट सेटअप करना है। जैसे ही सेटअप रिपेमेंट मैंडेट पे क्लिक करेंगे, आपका ये रीडायरेक्ट हो जाएगा आपके इंटरनेट बैंकिंग वेबसाइट के ऊपर। वहाँ पे आपको अपना लॉगिन डिटेल इंटर करना है और फिर ट्रांजैक्शनल पासवर्ड डालकर इसे अप्रूवल देना है। जैसे ही अप्रूवल आप कंप्लीट करते हैं, आपका ये loan अप्रूवल आपको मिल जाता है और आप एक लाख रुपए तक का जो है यहाँ पे क्रेडिट लिमिट ले सकते हैं। उस क्रेडिट लिमिट से कहीं पे भी आप शॉपिंग कर सकते हैं। तो ये था आज का अपडेट, उम्मीद है पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आई हो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करें। channel को भी सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इसी तरीके की इंटरेस्टिंग अपडेट मिलती रहे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।